जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का studywithaimspp channel पर। दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत ही दमदार और धांसू खबर है ये, ठीक है, जिसका बहुप्रतीक्षित इंतज़ार था अभ्यर्थियों को। UPPSC_Pre_2022 का रिज़ल्ट आज आयोग ने दे दिया है। आप आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी देख सकते हैं, U P P S C dot U P dot nic dot in पर आपको इसकी जो विज्ञप्ति है वो नोटिफिकेशन दिख जाएगा। और टेलीग्राम चैनल पर ये पीडीएफ भी मैं शेयर कर दूंगा, तो आप वहाँ से वहाँ से भी आप अपना चेक कर सकते हैं रिज़ल्ट, ठीक है। तो देखिए इसमें पूरा पूरी जानकारी दी गई है। देखिए ये आज ही अभी थोड़ी देर पहले ही जारी किया है, तो बहुत ही ये अच्छी खबर है। जो अभ्यर्थी जिन्होंने पूरी साल तैयारी की थी, प्री निकला है, अब मेंस की तैयारी में लग जाइए, जुट जाइए। और प्री की तैयारी तो, मेंस की तैयारी तो लोग कर ही रहे थे, अब और एकदम जोर लगा दीजिए। देखिए इसमें पूरा बताया गया है कि कितना कितने लोगों ने ऑनलाइन आवेदन किया था और कितने अभ्यर्थी, यानी लगभग 50% अभ्यर्थियों ने दिया था, लगभग लगभग कितने पद हैं, तीन सौ चौरासी पदों के सापेक्ष जो है पाँच हज़ार नौ सौ चौंसठ अभ्यर्थियों को जो है सफल घोषित किया गया है। तो देखिए इसके तेरह गुना बोला गया था, तेरह गुना, तो अभी कितना लिया है इसमें ये पता नहीं है, तेरह गुना या पंद्रह गुना जो भी है, ठीक है। अब ये बात की बात है, देखने वाली बात है कि कितना लिया है कितना नहीं लिया है। और एक ख़ास बात जो है ये जानने वाली कि इस बार का रिज़ल्ट जो है वो 2020 और 19 से हट के आया है। कहने का मतलब ये है कि पोस्ट वाइज रिज़ल्ट नहीं दिया है इस बार, ठीक है, पोस्ट वाइज रिज़ल्ट नहीं दिया है। तो ये अच्छी बात है कि जो व्यक्ति मान लीजिए किसी वजह से प्री में उसका कम नंबर आया हो, एकदम कट ऑफ के एकदम मतलब लाइन पे हो, लेकिन वो उसका मेंस अच्छा जाए, इंटरव्यू अच्छा जाए, तो उसको अच्छी रैंक मिल सकती है, मतलब एसडीएम या डिप्टी एसपी ये मिल सकती है। लेकिन इसके पहले जो दो दो हुए थे 2020 और 21 वाले में, उसमें क्या है कि पोस्ट वाइज रिजल्ट आया था, तो उसमें आप किसी भी पोस्ट में रहें, कितना भी अच्छा लिखें, अगर आपका प्री में मान लीजिए एसडीएम एग्जीक्यूटिव वाले में हुआ है तब तो आप एसडीएम बन सकते हैं, अदरवाइज़ उसके नीचे जो भी किसी भी पोस्ट में आपका हुआ है तो सिर्फ आप उसी में ही सिलेक्ट होंगे, अदरवाइज़ आपको दूसरे में नहीं चांस मिलेगा। यहाँ तो क्या है कि आपकी क्षमता जितनी है, आप जितना अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं उतना उतनी अच्छी रैंक और ये आपको पोस्ट मिलेगी, ठीक है। तो देख लीजिए ये आप इसमें पूरा रिजल्ट आया हुआ है, इसमें पाँच हज़ार नौ सौ व्यक्तियों का है इसमें, ठीक है। तो इस बार रिज़ल्ट जो आया है वो पोस्ट वाइज नहीं आया है, ध्यान रखिएगा आप। और इस जब मेंस का फॉर्म वगैरह जब भरा जाएगा, फीस वगैरह डिपॉजिट, उसकी अलग से विज्ञप्ति जारी की जाएगी, बताया गया है इसमें अलग से पृथक विज्ञप्ति आएगी, एक दो दिन में आ जाएगी। तो फिर आप मेंस की तैयारी में लग जाइए, ठीक है। जिनका हुआ है उनको बहुत बहुत बधाई, और मेंस के लिए एकदम से जुट जाइए आप लोग, पूरा पूरी शिद्दत से लगिए और डेली आंसर राइटिंग कीजिए, पाँच सात क्वेश्चन का डेली आंसर राइटिंग कीजिए। कोई टेस्ट सीरीज अगर आपको अच्छी लगती हो तो वो भी ज्वाइन कर सकते हैं आप, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और जिनका नहीं हुआ है वो निराश मत होइए, 2023 बहुत ही नज़दीक है, तैयारी कीजिए, देखिए कि आप कमी कहाँ रह गई है, उस चीज़ को समझिए, ठीक है। नर हो न निराश करो मन को, ठीक है। तो निराश नहीं होना है। सफलता असफलता का मतलब होता है कि देरी, ठीक है, हार कदापि नहीं। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। तो यानी कि देरी है, हार नहीं है, ठीक। तो मन के जीते जीत है और मन के हारे हार, तो मन को आप हारने मत दीजिए। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा, ठीक है। पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कीजिए दोस्तों में, ताकि ये पहुंच सके लोगों तक, ठीक है। जय हिंद।